अपना ज्ञान बढ़ाइए। प्रश्न, अनाधारभूत कार्य क्या है? नॉन बेसिक फ़ंक्शंस उत्तर, किसी अधिवास विशेष रूप से नगरीय केंद्रों पर उत्पन्न होने वाले वे कार्य जिनके द्वारा उत्पादित वस्तुएँ एवं सेवाएँ नगरीय सीमा के अंदर रहने वाले लोगों को ही प्राप्त होती हैं। इन वस्तुओं और सेवाओं का निर्यात नहीं होता है। अतः इनसे नगर की आर्थिक आय नहीं प्राप्त हो पाती है। उदाहरणार्थ, नाई या धोबी का कार्य जो केवल संबंधित नगरवासियों के लिए ही होता है, ऐसे निर्वाहमूलक कार्यों से नगर का विकास नहीं होता है। इन कार्यों को नगरीय गौण कार्य या सेवा कार्य भी कहा जाता है। पृष्ठ 170 प्रश्न, एलोवेरा यानी ग्वारपाठा के औषधीय गुण क्या हैं, इसे जानिए। उत्तर, एलोवेरा औषधीय गुणों से भरपूर है, जिसके गुणों में मधुमेह रोगियों के लिए उपयोगी, जोड़ों के दर्द में आराम पहुँचता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, रक्त में शुगर लेवल को नियंत्रित रखता है। रक्त शोधन, पाचन क्रिया में सहायक एंटी बैक्टीरिया और एंटी फंगल गुण के कारण घाव को जल्दी भरता है, आदि आते हैं। प्रश्न, क्या बकरी का दूध मानव दूध के करीब है? उत्तर, बकरी के दूध की विलक्षण विशेषताओं के संबंध में ब्रिटिश जर्नल ऑफ़ न्यूट्रिशन में एक विस्तृत शोध लेख प्रकाशित हुआ है। इस अन्वेषण के अनुसार बकरी के दूध में शक्तिशाली प्रीबायोटिक और एंटी इन्फेक्शन अर्थात संक्रमण रोधी गुण पाए जाते हैं, जो बच्चों को पेट संबंधी संक्रमणों यानी गैस्ट्रोएंटेराइटिस से बचाती है। गैस्ट्रोएंटेराइटिस एक प्रकार का पेट फ्लू है। इस रोग के सामान्य लक्षण उल्टी और दस्त हैं। इस शोध के अनुसार बकरी के दूध में ऑलिगोसेकेराइड्स होता है, जो लाभकारी बैक्टीरिया के विकास को बढ़ावा देता है तथा हानिकारक बैक्टीरिया से आंत की रक्षा करता है। इस अनुसंधान में बताया गया है कि प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले चौदह प्रीबायोटिक ओलिगोसेकेराइड्स को बकरी के दूध में पाया गया है। इनमें से पाँच मानव स्तन के दूध में भी पाए जाते हैं। बकरी का दूध कोलाई जैसी हानिकारक बैक्टीरिया को रोकने में सहायक है। शोधकर्ताओं ने पाया कि ओलिगोसेकेराइड्स के दो प्रकार, फ्यूकोसिलेटेड और सिलेलेटेड, बकरी के दूध में सबसे अधिक मौजूद हैं। प्रश्न, अधिवृद्धि, एग्रेडेशन क्या है? उत्तर, अधिवृद्धि वो प्रक्रम है जिसके द्वारा निचले भाग में मलबा अथवा अन्य ठोस पदार्थों के निक्षेप से भूतल यानी लैंड सरफेस का निर्माण होता है। अधिवृद्धि शब्द का प्रयोग नदी के संदर्भ में किया जाता है, जिसके द्वारा मलबे का जमाव नदी की तली में होता है। नदी की भार वहन क्षमता में ह्रास होने, नदी जल में मलबा आपूर्ति में वृद्धि होने, प्रवाह गति में ह्रास होने अथवा नदी के आधार तल में उत्थान होने पर अभिवृद्धि की क्रिया होने लगती है। अधिवृद्धि द्वारा मलबा निक्षेप से निर्मित भूतल की ऊंचाई कालानुसार बढ़ती है।
प्रश्न, अध्यारोपित अपवाह या पूर्वारोपित अपवाह क्या है? सुपरइम्पोज्ड ड्रेनेज। उत्तर, ये एक विशिष्ट प्रकार का अपवाह तंत्र है, जिसका विकास पहले ऊपरी शैल संस्तर होता है और बाद में उसके नीचे स्थित शैल संस्तर पर भी हो जाता है। नदी घाटी का विकास पहले ऊपरी आवरण शैल पर होता है। नदी निम्नवर्ती यानी गहरे अपरदन द्वारा ऊपरी आवरण शैल को काटकर निचली शैल पर पहुँच जाती है और अपनी घाटी का विकास करती है। इस प्रकार ऊपरी आवरण पर निर्मित घाटी का अध्यारोपण निचली शैल संरचना पर होने से अध्यारोपित नदी घाटी का विकास होता है। इस प्रकार की घाटी में प्रवाहित नदी अध्यारोपित या पूर्वारोपित नदी कहलाती है। अध्यारोपित नदियों का विकास प्रायः स्थानीय संरचना के विपरीत पाया जाता है। प्रश्न, एमजी हेक्टर क्या है? उत्तर, भारत में अब जल्द ही ऐसी इंटरनेट कार दौड़ती नज़र आएगी, जो आपकी आवाज़ से न केवल स्टार्ट होगी, बल्कि एसी, विंडो, लॉक अनलॉक जैसे सारे काम करेगी। ब्रिटेन की ऑटोमोबाइल कंपनी एमजी मोटर ने भारत की ये पहली इंटरनेट कार एमजी हेक्टर तैयार कर ली है। टच या वॉइस कमांड के ज़रिए हेक्टर कार को संचालित करने वाले आई स्मार्ट को अभी हाल ही में नेक्स्ट जनरेशन ऐप को लॉन्च किया गया। इस कार की अनुमानित लागत लगभग 17 से 20 लाख रुपए होगी। अनुमान है कि जून 2020 में ये कार भारत आ जाएगी। ये कार पूरी तरह बटन रहित होगी। कार में शीशा ऊपर करने, एसी को तेज करने और गाना चलाने के लिए किसी बटन की ज़रूरत नहीं। ये सारे काम वॉइस कमांड के ज़रिए बोलकर किए जाएँगे। इसमें 100 से अधिक कमांड के साथ आपात सेवा का फीचर भी है। इस कार की विशेषताएँ हैं। रिमोट व मोबाइल ऐप से नियंत्रण से पूरी कार को नियंत्रित किया जा सकेगा। जियो फेसिंग से आप तय कर सकते हैं कि कार कितनी दूरी के आगे न जा पाए। 360 degree parking camera, panoramic sunroof और क्रूज कंट्रोल से लैस। प्रश्न, केंचुआ खाद यानी वर्मी कंपोस्ट से खेती में क्या लाभ है, इसे जानिए। उत्तर, केंचुआ यानी पृथ्वी की आंत व प्रकृति का हलवाह यानी मृदा उर्वरता का बैरोमीटर या किसान का सच्चा मित्र यानी अर्थवर्म से कृषि में अनेक लाभ हैं, जैसे मृदा के भौतिक तथा जैविक गुणों में सुधार लाना, मृदा संरचना व संचार में सुधार हो जाना, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि होना, कूड़े कचरे से होने वाले प्रदूषण पर नियंत्रण होना, वर्मी कंपोस्ट एक लघु कुटीर उद्योग के रूप में रोज़गार के नए अवसर प्रदान करना है तथा रासायनिक उर्वरकों की खपत कम करके मृदा स्वास्थ्य को सुरक्षित रखने का एक प्रभावी उपाय है तथा फलों, सब्जियों तथा खाद्यान्नों की गुणवत्ता में सुधार लाना तथा उनकी उपज में वृद्धि का होना आदि ऐसे अनेक लाभ हैं।
प्रश्न, तुलसी एक औषधीय पौधा के गुण जानिए जिसे घर के आँगन में लगाएँ। उत्तर, औद्योगिक मिशन के तहत किसानों को तुलसी की खेती करने हेतु दो हेक्टेयर तक के लिए उत्पादन पर सब्सिडी की व्यवस्था सरकार द्वारा की गई। तुलसी के ये गुण हैं। वायु को शुद्ध करने में मददगार, प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में, सर्दी, खांसी दूर करने में, कैंसर के इलाज में, चेहरे की चमक के लिए, सांस की दुर्गंध दूर करने में, तनाव दूर करने में, तुलसी का तेल कई दर्द के इलाज में आदि में मददगार हैं।